उनका पूरे विदाल्य प्रिवार के अभिनंदन करता हूं स्वागता हूं वैसे तो राजकोशी जी को स्कूल के लिए नहीं नहीं है आज शाय दिन का पांचमा प्रोग्राम स्कूल के अंदर हुआ है जब भी लिए आते हैं तो मेरी हारती की इच्छा भी रहती है कि मैं आप लोगों के साथ साथ सुम्मीन के प्रोग्राम को देख पाऊं और एक जादू के मनोवंजन के साथ यह हमेशे मैसेज देते हैं जो आज हमारे समाज के अंदर समाजिक पुरूतियां फैली वही हैं गुराई फैली वही थी कि चैव बेटी पचाओ के बातकरू में कोग के अंदर बच्चियों को मार दिया जाता था चाहिए हमें इन्होंने संदेश दिया जल है तो जीवन है और जल है तो कल है बहुत अच्छा संदेश इन्होंने आपको दिया पीसरी बात दिमोंने जो आप लोगों के बीश रखी बहुत इंवारमिक बात थी मैं सुन भी रहा था और व्यकुल हरते से आपको देख भी रहा था इन्होंने जो कहा कि आज भी अगर मैं भी अच्छी तरह से शिक्षित होता तो कहीं ना कहीं ये प्रोग्राम जो है बहुत बड़ी स्टेश के ओपर दिखाता तो दुख हुए इनके सबसुन करके लेकिन कहीं ना कहीं इन्होंने उसके पिछे अपनी मजबूरी भी बताई कहीं बार हम लोगों को साधन नहीं मिल पाते जीमत के अंदर आगे बढ़ने के हो सकते हैं के पेरेंट्स की यहीं मजबूर नहीं हो लेकिन आज आप सबको इनसे सीख लेने का भी अफसर है कि आप लोगों के पास वह समस्या नहीं है जो इन लोगों को सामने आई तो आप लोग जो आज एक प्रण भी करके जाएं एक सीख लेकर के जाएं यहां पे कि शिक्षा के बिना जीवन अदूरा है अगर हम जीवन के अंदर कुछ बनना चाहते हैं